इंडिया गटबंदन के कुछ न्यूज चैनल एंकर्स को बैन करने का निर्न है कहीं भारत को फिर से आपात काल की तरफ तो नहीं ले जा रहा है लग तो ऐसा हिरा है दरसल कुछ दिनों पहले 26 दलों के इंडिया गटबंदन ने भारत के 14 न्यूज एंकर्स पर बैन लगा दिया है यानि कि इंडिया गटबंदन का कोई भी दल इन 14 न्यूज चैनल एंकर्स के किसी भी कारेकरम में सहभागी नहीं बनेगा इन एंकर्स के लिस्ट में आज तक न्यूज चैनल के एंकर सुधीर चोधरी का नाम है रिपब्लिकट टीवी के एंकर अर्बन गोस्वामी का नाम है और डीडी न्यूज के एंकर अशोक श्रीवास्तवा का नाम भी शामिल है भारत के इतियास में ऐसा दूसरी बार हो रहा है जब किसी गड़बंदन ने देश के मीडिया का भईशकार किया हो। इससे पहले इंद्रा गांधी के दोर में आपातकाल के दोरान सभी मीडिया चैनल्स को बैन कर दिया गया था। गड़बंदन के नेताओं के नुसार ये सभी न्यूज एंकर्स अपने कारेकरम में नफरत की दुकान चलाते। पर नफरत के बाजार में प्यार की दुकान खोलने के चकर में कहीं ये लोग ये तो नहीं भूल गए कि मीडिया किसी भी लोगतंत्र का चोथा स्थम्ब होता है। वैसे आपको इंडिया अलाइन्स का ये कदम कैसा महसूस करवा रहा है कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। तो क्या होगा। तो वो पुलिस ओफिसर कहता है कि उस लड़की की जिंदगी की कोई एहमित नहीं है। दे देंगे 11,000 डोलर और जान चुड़ा लेंगे। जरा सोचिए कि ये सुनकर जानवी के माता पिता पे क्या गुजर रही होगी। ये बहुत ही शरमनाक है। हर एक भारतिये को इसकी कड़ी से कड़ी निंदा करनी चाहिए। क्योंकि गाइज आज हम साथ देंगे तो भारत के बाहर पढ़ रहे हमारे बच्चों का कोई मजाक नहीं बना पाएगा। तो चलो जानवी के लिए आवाज उठाते। से सिर्फ एकी वक्त का खाना बनाओगे और उसके बाद देश वासियों से अपील की कि वो अब एकी वक्त का खाना खाएं। क्योंकि हम लोग एक वक्त का खाना खालेंगे लेकिन यूएस की धमक्यों के आगे जुकेंगे नहीं। हरित क्रांती उसके बाद उन्होंने देश में शुरू की जै जवान जै किसान का नारा देने वाले इस भारत के सपूत लाल बहादू शास्त्री जी को मेरा सलाम आपके प्यार की हद कितनी है आंसर देने से पहले कहानी जरू सुन लेना ये बात हो 1970 की जब स्वीडन से एक टूरिस से एक इंडन आर्टिस को पहली नजर में प्यार हो गया उसके बाद वो एक दूसरे को डेट करने लगे और फिर शादी हो गई लेकिन कुछ कारणों की वज़े से उस लड़की को वापस अपने देश लोटना पड़ा लेकिन उस लड़के ने कहा था कि हम लोग एक दिन फिर से मिलेंगे इतने पैसे नहीं थे कि वो लड़का फ्लाइट ले सकता इसलिए साल बर बाद उसने अपना सब कुछ बेच के 60 रुपे में एक साइकिल खरी दी और 500 रुपे लेके दिवाना निकल पड़ा दिल्ली से अपने प्यार से मिलने और 4 महीने की मशक्कत के बाद कोई टेकनोलोजी ना होने के बावजूद भी वो स्वीडन पहुँच गया इतना शिद्धत वाला प्यार देखकर लड़की के माबाप ने लड़के और लड़की की फिर से स्वीडन में शादी करवा दी है ना जुनूनी बात आपके प्यार में कितना जुनून है चायट सेक्शन में लिखने मत भूलिएगा